कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। नमस्कार दर्शकों, प्रिय भक्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं भगवान शिव को प्रसन्न करने का बहुत ही सरल उपाय। भगवान शिव को सर्वशक्तिशाली, कृपालु, दयालु और मात्र एक लोटा जल से प्रसन्न होने वाले महादेव कहा जाता है। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव के शरीर पर और हाथ में ली गई वस्तुओं का अपना अपना अलग महत्व होता है और इन्हें धारण करने का अलग कारण भी होता है। भगवान भोलेनाथ अपने शरीर पर और गले में सांप, मस्तक पर चंद्रमा, हाथ में डमरू और त्रिशूल नजर आते हैं। इन सभी का अपना अलग अलग महत्व होता है। आइए हम आपको बताते हैं भगवान शिव डमरू क्यों धारण करते हैं। धार्मिक पुराणों के अनुसार संगीत की देवी सरस्वती माता के अवतरित होने पर उनकी वाणी से निकलने वाली ध्वनि सुर और संगीत रहित थी। उस समय भगवान शिव ने चौदह बार डमरू बजाया और अपने तांडव नृत्य से संगीत की उत्पत्ति की थी। तभी से भगवान भोलेनाथ को संगीत का प्रवर्तक कहा जाता है। तो भक्तों, अगर आप भी भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो अपने घर पर जरूर रखें डमरू। इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। डमरू की ध्वनि से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं होती। डमरू की ध्वनि करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और नकारात्मकता का नाश होता है। ऐसी मान्यता है कि डमरू में कई चमत्कारी मंत्रों की उत्पत्ति होती है। इसकी ध्वनि से व्यक्ति को मजबूती प्रदान होती है और बीमारियों से लड़ने की शक्ति मिलती है। ज्योतिष के अनुसार बच्चों के कमरे में डमरू रखने पर उन पर नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता और साथ ही उनकी प्रगति में भी कोई बाधा उत्पन्न नहीं होती है। डमरू की ध्वनि बेहद शक्तिशाली होती है। इससे तनाव को कम करने में मदद मिलती है। अगर आप घर में डमरू रखकर रोज उसको बजाते हैं, डमरू को बजाते हैं, डमरू को बजाकर भगवान शिव की आराधना करते हैं तो नकारात्मक ऊर्जा आपके आसपास भी नहीं ठहर पाती और आपका मन प्रफुल्लित रहता है। डमरू की ध्वनि करने से आपके ऊपर किसी भी भूत प्रेत की बाधा का असर नहीं होता है। तो प्रिय भक्तों, ये थी कुछ खास जानकारी डमरू के बारे में। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो हमें कमेंट्स कर बताइए आपको ये जानकारी कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें। धन्यवाद। अब आपको बताते हैं हम भगवान शिव त्रिशूल क्यों धारण करते हैं।